Good morning all my dear student of class eleventh. कक्षा ग्यारह के बच्चे ध्यान देंगे कि आप लोग भगवती प्रसाद ओझा इंटरमीडिएट कॉलेज में अपना एडमिशन सुनिश्चित करें, शीघ्र से शीघ्र। और एक बात और है कि आप अपने साथियों को, मित्रों को ये सूचित कर दें कि एडमिशन और पढ़ाई का काम नियमित रूप से चल रहा है। प्यारे बच्चों, भगवती प्रसाद ओझा इंटरमीडिएट कॉलेज में आपका स्वागत है। तो आज हम अपने सिलेबस पर चलते हुए इंग्लिश प्रोज से first lesson the portrait of a lady की समरी को हिंदी में पार्ट टू पैराग्राफ चार से लेकर के अंत तक का आपके समक्ष रखूँगा, जहाँ पर है when I went up to university से लेकर के dot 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 into the dustbin. बच्चों, यह लेखक खुशवंत सिंह के द्वारा लिखा गया लेखक पाठ है। तो आप तो जानते हैं कि लेखक खुशवंत सिंह जब अपनी दादी माँ के साथ रहते हुए सिटी गया, सिटी में दादी माँ से उसके संबंध में कुछ दूरियाँ बढ़ी। दूरियाँ इसलिए बढ़ी कि अब दादी माँ उसके साथ विद्यालय नहीं जाती थी, वह तो स्कूल बस से विद्यालय जाता था। विद्यालय में विज्ञान, गणित, आर्किमिडीज के सिद्धांत, पृथ्वी गोल है, संगीत का अध्ययन कराया जाता था। संभवतः दादी माँ इस अध्ययन कार्य से खुश नहीं थी, क्योंकि उनका मतलब तक विद्यालय में धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया जाना चाहिए। पढ़ाई का कार्य आगे होता गया। आपका लेखक विश्वविद्यालय में पढ़ने गया, वहाँ पर उसे अलग कमरा मिल गया। दादी माँ से मित्रता का संबंध टूट ही गया। दादी माँ ने बड़े धैर्य से अपने इस एकांत वास को स्वीकार कर लिया। वह अपना चरखा चलाती थी, किसी से बात तक नहीं करती थी। सूर्योदय से लेकर के सूर्यास्त तक प्रार्थना जपती थी और माला फेरती थी। यही दादी माँ का कार्य था। दोपहर को केवल थोड़ा सा समय निकाल करके गौरैया को चुनाने के लिए आराम करती थी। जब बारामदे में बैठ करके गौरैया को चुनाने के लिए रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करती थी, सैकड़ों पक्षी आकर के चहचहाते हुए दादी माँ के इर्द गिर्द इकट्ठा हो जाते थे।
कुछ पक्षी आकर के दादी माँ के टांगों पर बैठ जाते थे, कुछ कंधे पर बैठ जाते थे, कुछ सिर पर बैठ जाते थे। वह मुस्कुराती हुई उन्हें भगाती नहीं थी। यह समय दादी माँ के जीवन का बड़ा ही खुशनुमा पल हुआ करता था। दादी माँ बहुत खुश रहती थी। पढ़ाई का कार्य आगे बढ़ता रहा। आपके लेखक का आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाना सुनिश्चित हो गया। अब लेखक को विश्वास था कि दादी माँ परेशान होंगी, क्योंकि आपका लेखक पाँच वर्ष के लिए विदेश पढ़ाई के लिए जा रहा था और दादी माँ की इस उम्र में नहीं कहा जा सकता था कि जब वो लौट करके आएगा तो उसकी दादी माँ मिलेंगी। लेकिन दादी माँ भावुक नहीं थी। वह स्टेशन पर आपके लेखक को छोड़ने के लिए आई थी। उनके होठ प्रार्थना में हिल रहे थे, माला जप रही थी और उन्होंने चुपचाप लेखक के माथे को चूम लिया। लेखक ने जब प्रस्थान किया अपने हृदय में या छाप संजो करके रखा कि संभवतः दादी माँ के मिलन का मेरा ये अंतिम क्षण है, अब मैं अपनी दादी माँ से लौट करके मिल नहीं पाऊँगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो नहीं हुआ। पाँच साल के बाद जब आपका लेखक लौटा तो स्टेशन पर दादी माँ <coughs> लेखक को लेने के लिए आई थी। दादी माँ एक दिन भी बूढ़ी नहीं दिखती थी। अब भी दादी माँ के पास बोलने के लिए शब्द नहीं था। उन्होंने मजबूती से मुझे अपनी बाहों में, सॉरी, लेखक को जकड़ लिया। प्रार्थना कर रही थी जो सुनाई दे रहा था। मेरे आगमन के प्रथम दिन भी दादी माँ का समय गौरैयों के बीच में खुशी से गुजर रहा था, जिन्हें वह थोड़ी थोड़ी जिसकार करके खाना खिलाया करती थी। सायंकाल के समय दादी माँ में परिवर्तन आ गया बेटा। उन्होंने प्रार्थना करनी छोड़ दी। पड़ोस की औरतों को बुलाया, एक बड़ा सा ढोलक लाया और ढोल बजा बजा करके गाना शुरू कर दिया। ऐसे गीत जो योद्धाओं के घर वापसी पर गाए जाते हैं। अधिक तनाव से बचाने के लिए हमने दादी माँ को रोका कि तनाव ना आ जाए। अगली सुबह दादी माँ बीमार हो गई। हल्का सा ज्वार था, बुखार था। हमने डॉक्टर को बुलाया, डॉक्टर ने कहा कि बुखार उतर जाएगा, लेकिन ऐसी नहीं हुआ क्योंकि दादी माँ का दादी माँ का अंत करीब था। दादी माँ अलग ही सोचती थी। अपने अंतिम समय के कुछ समय पूर्व भी उन्होंने अपनी प्रार्थना का परित्याग किया था।
हमने विरोध किया, परंतु उन्होंने हमारे विरोध को नकार दिया। वह शांति से प्रार्थना करती हुई माला जपती हुई बिस्तर पर लेटी रही। यहाँ तक कि आशंका से पहले उसके होठ हिलने बंद हो गए। माला उनकी निर्जीव उंगलियों से गिर गई। चेहरे पर एक शांत पीलापन आ गया। हम समझ गए कि वो मर गई। हमने उन्हें बिस्तर से उठाया और रिवाज के अनुसार ज़मीन पर लेटा दिया, उनके ऊपर लाल कफन डाल दिया। कुछ घंटे बाद अंत्येष्टि किया, अंतिम संस्कार की व्यवस्था करने के लिए हमने उन्हें अकेला छोड़ दिया। सायंकाल जब उनकी अंत्येष्टि हेतु ले जाने के लिए अर्थी लेकर के कमरे में हम लोग आए, सूर्य अस्त हो रहा था और उनके कमरे के बरामदे में सुनहरे प्रकाश से अवलोकित था। आँगन के बीचों बीच में हम लोग जाकर के रुक गए। सारे बरामदे में, कमरे में जहाँ तक मोटे लाल कपड़े बिछे हुए थे, हज़ारों गौरैया फर्श पर बैठी हुई, लेकिन कोई चहचहाहट नहीं थी। हम लोगों ने उन पंछियों के व्यवहार को देखा, बड़ी दया आई। मेरी माँ रोटियाँ लाने गई। उन्होंने रोटियों को तोड़ करके गौरैया को सामने फेंका, लेकिन गौरैया पक्षियों ने रोटी की तरफ़ देखा तक नहीं। जब हम दादी माँ की शव को लेकर के चले गए, सारी गौरैया चुपचाप उड़ गई। अगली सुबह झाड़ू लगाने वाले व्यक्ति ने रोटी के टुकड़े को इकट्ठा किया और कूड़ेदान में डाल दिया। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा मिस्टर खुशवंत और उनकी दादी माँ का संबंध किस प्रकार से था। हमें उम्मीद है कि आप भी अपनी दादी माँ के साथ इसी प्रकार व्यवहार करेंगे, उनसे प्यार और दुलार प्राप्त करेंगे, उनका सम्मान करेंगे, उनकी बातों को मानेंगे, उनके मार्ग, बताए गए मार्गों पर आप चलेंगे। इसी के साथ मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप विद्यालय में अपना एडमिशन अवश्य सुनिश्चित करें, साथियों को सूचित करें। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद। अगले <coughs> लेक्चर में हम लोग डिटेल स्टडी करेंगे line by line. Thank you for watching the video.